गाइस, आज का वीडियो कुछ ज़्यादा ही अलग है क्योंकि आज मेरे पास में ना एक मोटराइज स्लाइडर है और ये मेरा एक सेकंड मोटराइज स्लाइडर है जो कि मैंने अपने वीडियोग्राफी एंड कंटेंट क्रिएशन के लिए परचेज किया है। अब स्लाइडर्स का आप सभी लोगों को पता है कि यार वीडियोग्राफी में कितना इंपॉर्टेंट रोल होता है। जनरली हम लोग मैनुअल स्लाइडर्स यूज़ कर रहे थे आज से दो तीन साल पहले तक। अब आजकल मार्केट में इस टाइप के मोटराइज स्लाइडर्स आने लग गए। मोटराइज स्लाइडर्स का मतलब क्या है, इस तरीके से मोटर लगी रहती है स्लाइडर के ऊपर, राइट, और यहाँ से ऐसा कंट्रोल होता है। मैं इस तरीके से प्रेस करूंगा और आप देखिए मेरा स्लाइडर जो है वो चलना स्टार्ट हो गया, ठीक है। फिर मैं प्रेस करूंगा और मेरा जो स्लाइडर है वो फिर से चलना इस तरफ यानी राइट हैंड साइड में स्टार्ट हो गया। तो I can control left और right point both over the period of video shoots. और सबसे इंटरेस्टिंग चीज मोटराइज स्लाइडर्स की ये होती है कि आपको एक सर्टल स्मूथ मूवमेंट मिलता है कंटिन्यूसली इन योर वीडियो, जो कि मैनुअल स्लाइडर से ले पाना नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल होता है। इससे पहले मैं ऑलरेडी एक वाईसी अनियन का हॉट डॉग स्लाइडर यूज कर रहा था जो कि 80 सेंटीमीटर्स का था। वो बहुत ज़्यादा बड़ा था, इसलिए ट्रैवलिंग में उसको यूज़ करना थोड़ा डिफिकल्ट हो जाया करता था, जहाँ पे इतने डिस्टेंस के स्लाइडर की नीड नहीं है। सो मैं वो अभी यूज़ कर रहा हूँ ऑलरेडी, वो एक कार्बन फाइबर के बिल्ड का है और ये एक बहुत ही प्रोफेशनल क्वालिटी में आने वाला, मेटालिक बॉडी में आने वाला एक स्लाइडर है जो कि आता है जिपॉन की तरफ से। अब जिपॉन जो है वो एक चाइनीज़ ब्रांड है जो कि इस टाइप के जो स्लाइडर्स होते हैं, मोटराइज स्लाइडर्स बनाने में बहुत ज़्यादा पॉपुलर है। इस पर्टिकुलर स्लाइडर का नाम है Macro three M five hundred. So इनके पास Macro three M five hundred, M seven hundred और एम वन थाउजेंड तक की सीरीज़ के ऑप्शन अवेलेबल है। सो जो भी ये सीरीज़ है ये अपने लेंथ को डिसाइड करती है। ये जो स्लाइडर है इसकी जो लेंथ है वो अराउंड 59 सेंटीमीटर्स की है और अगर आप 70 में 700 में चले जाओगे और 1000 में चले जाओगे तो ऐसे ऐसे करके इनकी जो है लेंथ बढ़ती चली जाती है। सो ये एक डिसेंट लेंथ है। अगर आप ट्रैवलिंग कर रहे हो, ट्रैवलिंग के लिए एक स्लाइडर चाहिए, एक हैवी ड्यूटी स्लाइडर चाहिए जिसमें सारे फीचर्स आपको मिल जाएं, तो I think it's one of the best slider available. As I said, आप जिस भी लेंथ में लेना चाहो इसमें 100 सेंटीमीटर्स तक की लेंथ के ऑप्शन अवेलेबल है। ये 59 सेंटीमीटर का है because of मुझे ट्रैवल फ्रेंडली स्लाइडर चाहिए था, that's why I bought this, ठीक है। अब जब आप परचेज करेंगे ऑफकोर्स आपको एक बॉक्स देखने को मिलेगा, बॉक्स में से स्लाइडर निकलेगा और इसकी एक सेपरेट ये जो मोटर है वो आपको एक सेपरेट मोटर भी एक सेपरेट बॉक्स में मिलेगी। सबसे अच्छी चीज़ है जो बॉक्सेस की क्वालिटी है जिसमें केसिंग में डल के आता है वो बहुत ही हाई क्वालिटी का केस है, तो मुझे क्वालिटी ओवरऑल इसकी पैकेजिंग की बहुत अच्छी लगी। इस तरीके से आपको ये लेग्स मिल जाते हैं। सो अगर आप ट्राइपॉड यूज़ नहीं कर रहे हो और आप इसको ऐसे ज़मीन पे रख करके या किसी भी सरफेस पे रख के चलाना चाहते हो तो इस तरीके से ये लेग जो है वो इस तरीके से फोल्ड हो जाते हैं और अनफोल्ड हो जाते हैं। तो अगर आप आउटडोर शूट कर रहे हो, किसी भी जगह पे शूट कर रहे हो, आप इस तरीके से इन लेग्स के ऊपर अपने कैमरे को रख सकते हो, स्लाइडर को रख सकते हो विदाउट एनी प्रॉब्लम। बट जब आप परचेज करते हो तो अगर आप ट्राइपॉड में से माउंट करते हो तो जो एक्स्ट्रा लेग्स है, एक्स्ट्रा आर्म्स जो है वो साथ में आते हैं, सपोर्टिंग आर्म जो है वो आपको बॉक्स में से मिल जाते हैं, जो कि सोने पे सुहागा है। क्योंकि जब मैंने वाईसी अनियन का परचेज करा था तो उसके साथ में वो सेपरेट परचेज करने पड़ते हैं, which again increase your cost, और वो अराउंड सात आठ हज़ार रुपये के अलग से कॉस्ट करते हैं। बट यहाँ पे कंपनी जो है ये बंडल करके देती है, which is again a really good thing to have in your bag. अब स्लाइडर के over over the period of production बहुत सारे एडवांटेज होते हैं because of certain movements जो है वो कंटिन्यू रिकॉर्ड कर सकते हो यूजिंग स्लाइडर। जैसे अगर मैं प्रोडक्ट वीडियोस बना रहा हूँ या स्टॉप मोशन filmmaking कर रहा हूँ या फिर मैं अगर आउटडोर कोई शूट कर रहा हूँ जहाँ पे मैं चाहता हूँ कि डॉली इन या एक सर्टल मोमेंट कंटिन्यूसली मेरे शॉट में हो without manual control of slider, तो I think ये सबसे बेस्ट ऑप्शन है, आप एक मोटराइज स्लाइडर में स्विच कर जाओ। ठीक है, अब इस स्लाइडर का एडवांटेज क्या है, ये जो मोटर है इस तरीके से यहाँ माउंट होती है। ठीक है, मैं इसको इस तरीके से हटा सकता हूँ, तो मैंने यहाँ से अगर मैं आपको हटा के दिखाऊँ तो ये मैंने अनस्क्रू कर दिया और ये मोटर यहाँ पे मेरे हाथ में आपको नजर आ रही है। इस मोटर पे आप इस तरीके से बैटरी को कनेक्ट कर सकते हो। मैं अगर इसको ऑफ करूँ एक बार तो I can show you कि यहाँ से एनपीएफ बैटरी जो सोनी की कैमकॉर्डर्स वाली बैटरी है वो इस तरीके से इसमें लग जाती है। यहाँ पे आपको स्लॉट मिल जाता है बैटरी लगाने का। अगर आपके पास में बैटरी नहीं है तो ऑफकोर्स इसमें आपको डीसी पावर के लिए एक ऑप्शन मिलता है, तो आप यूएसबी सी से या फिर आप you know DC power से इसे पावर अप कर सकते हो। तो डीसी का जो पोर्ट है वो आपको देखने को मिल जाता है। सबसे अच्छी चीज़ ये है कि इसमें एक रिमोट का ऑप्शन भी दिया हुआ है, तो अगर आपको रिमोट कंट्रोल कनेक्ट करना हो तो वो भी आप इसमें कनेक्ट कर सकते हो। आप ये सिंपल है, यहाँ पे मोटर का जो है वो पैन का जो है मूवमेंट यहाँ पे लगा हुआ है। आपको बस इसको इस तरीके से अपने स्लाइडर पे पोजीशन देनी है और इस तरीके से लॉक कर देना है to roll your videos. Battery लगा दी, सिंपल पावर अप कर दो, पावर अप होकर के आपका स्लाइडर यहाँ से ऑन हो जाएगा। यहाँ बटन्स दे रखे हैं राइट में जाने के लिए, ठीक है, लेफ्ट में जाने के लिए, जिनको आप इन बटन्स को यूज करके कर सकते हो। स्लाइडर पे ही ए बी पॉइंट, ए बी और ए बी पॉइंट को सिलेक्ट कर सकते हो डबल टैप करके आपके पावर बटन को। और यहाँ पे अगर आपको इसकी जो मूवमेंट की स्पीड है उसको कंट्रोल करना हो तो यहाँ पे आपको नॉब मिल जाती है, जो कि एक अच्छी चीज़ है। यहाँ से आप अगर आपको you know to थोड़ा स्लो मूवमेंट देनी है, थोड़ी हाई स्पीड मूवमेंट देनी है, तो यहाँ से डायरेक्टली नॉब को यूज़ करके कंट्रोल कर सकते हो। इस पे एक और अच्छी चीज़ है कि नॉब पे आपको लॉक का बटन मिलता है। सपोज करो अगर आप ट्रांसपोर्टेशन में स्लाइडर को यूज़ करना चाहते हो तो आप इस तरीके से यहाँ पे इस लॉक व्हील को घुमा दो और आपका स्लाइडर जो है वो एक जगह पे लॉक हो जाएगा। ट्रांसपोर्टेशन में इधर उधर आपके बैग में हिलेगा डुलेगा नहीं। तो वंस अगेन ये भी एक अच्छी चीज़ है इस पर्टिकुलर स्लाइडर की। ओवरऑल बिल्ड क्वालिटी ना बहुत अच्छी है, पूरी मेटालिक बिल्ड क्वालिटी में आता है। Compare to my hot dog slider, वो hot dog slider of course light weight है, कार्बन फाइबर का बना हुआ है, बट उसकी बिल्ड क्वालिटी से ऑलमोस्ट टेन टाइम्स ज़्यादा बेटर की बिल्ड में आता है, जो कि पर्टिकुलरली स्लाइडर की मुझे बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। ये स्लाइडर स्पेसिफिकली क्यों बहुत अच्छा है वीडियोग्राफी के लिए, क्योंकि यार ये बहुत अफोर्डेबल भी है, साथ साथ में ये एक बहुत light weight sort of setup के अंदर आता है। तो अगर आप वीडियोग्राफी कर रहे हो आउटडोर जा करके या इंडोर अपने घर में कुछ प्रोडक्ट वीडियोस बना रहे हो, तो सिचुएशन में स्लाइडर को आप डेफिनेटली यूज़ कर सकते हो। बहुत लाइट वेट है और बहुत ईजी टू सेटअप है for your video production. Slider का एक और सबसे बड़ा एडवांटेज ये है कि अगर आपको स्लाइडर को यहाँ से मोटर से डायरेक्टली फिजिकली नहीं कंट्रोल करना हो तो इसकी एक एप्लीकेशन आती है ज़िपॉन लैब, जिसके थ्रू आप इसकी मूवमेंट को कंट्रोल कर सकते हो। तो आप देख सकते हैं मैं अपने मोबाइल फ़ोन ऐप से इसको यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है। और ए बी पॉइंट सिलेक्शन करना हुआ, जैसे यहाँ पे मैं ए बी पॉइंट सिलेक्शन करना हुआ वो मैं कर सकता हूँ, बी सी सारे पॉइंट्स को जो है मैं यहाँ पे सिलेक्ट कर सकता हूँ। साथ साथ में जो इसकी स्पीड है उसको भी मैं यहाँ पे आके कंट्रोल कर सकता हूँ कि मुझे इसको फास्ट चाहिए, ठीक है, और अगर मुझे स्लो चाहिए तो I can control all that feature in the mobile app itself. ठीक है, अब मोबाइल ऐप में ना कुछ और ऑप्शन है, जैसे मुझे लूप में चलाना है, इसको मैंने बी पॉइंट सेट कर दिया और अब मुझे इसको लूप में चलाना है। ठीक है, मैंने प्ले कर दिया। अब आप देखिएगा ये लूप में चलता रहेगा मेरे फ़ोन में। मैंने बस इसको लूप पे डाल दिया और ये लूप में अब चलना स्टार्ट हो गया। तो इसके स्पीड कंट्रोल करना हुआ, साथ साथ में इसका एक पैन एंड टिल्ट वाला जो है वो माउंट भी आता है। अगर आपने वो भी लगा दिया है इसके ऊपर तो वो पैन और टिल्ट की जो मूवमेंट है उसको भी यहाँ से आकर के आप कंट्रोल कर सकोगे। अच्छा, अब इस स्लाइडर का एक और एडवांटेज ये है, मैं थोड़ी स्पीड बढ़ा देता हूँ बाय the way इसकी। ठीक है, इस स्लाइडर का एडवांटेज एक और ये बहुत अच्छा है कि इसमें एक मोड मिलता है आपको। सो यहाँ पे आप वीडियो मोड अगर शूट कर रहे हो, अगर आप intelligent time lapse mode use कर रहे हो तो आप अपने कैमरे को, जैसे यहाँ पे आपको एक रिमोट के लिए भी पोर्ट मिल जाता है बेसिकली इस मोटर के अंदर, तो आप यहाँ से अपने कैमरे को वाया रिमोट कनेक्ट कर सकते हो लैंग केबल के थ्रू, और फिर टाइम लैप्स अगर आप शूट कर रहे हो तो यहाँ से टाइम लैप्स का पूरा का पूरा कंट्रोल कर सकते हो। ये एआई को यूज़ करके और इंटेलिजेंट मोड को यूज़ करके आपके टाइम लैप्स आपको शूट करके दे देगा। दूसरा कस्टमाइज टाइम टाइम लैप्स का ऑप्शन है। तीसरा आपका स्टॉप मोशन, अगर आप स्टॉप मोशन फोटोग्राफी या वीडियोग्राफी करते हो तो आप स्टॉप मोशन भी आप यहाँ से कर सकते हो। बाकी जो ये पैन टिल्ट मोशन है वो सब कुछ पैन टिल्ट हेड के साथ में काम करेंगे। अगर आपका पैन टिल्ट हेड है तो उसमें ये काम कर जाएंगे, बट ये एक्स्ट्रा फीचर आपको बाय डिफॉल्ट एप्लीकेशन में मिल जाते हैं, जिसको यूज़ करके भी आप काफ़ी creative videography through this app कर सकते हो।
सो गाइज, अगर आप लोग हैंड हेल्ड वीडियो शूट करते हो या फिर शूट्स के टाइम पे गिम्बल को यूज़ करना पसंद करते हो, बट अभी तक आप लोगों ने स्लाइडर में इन्वेस्ट नहीं किया है, तो I think guys कि ये एक राइट टाइम है to get a motorise slider. देखो ये स्लाइडर के मैंने ऑलरेडी बहुत अच्छे फीचर्स आपको एक्सप्लेन कर दिए हैं। शूट में, प्रोडक्शन में नहीं, आपको हमेशा काम आएगा और सपोर्ट करेगा। जैसे कि जो शॉट आप गिम्बल से ले पाते हो, ऑफकोर्स मैं मानता हूँ गिम्बल से अच्छे शॉट आ रहते हैं, बट जो स्लाइडर से शॉट आपको मिलेंगे ना, I don't think so कि वो किसी भी गिम्बल से ड्यूरिंग the shoot मिल पाएंगे। आपके पास फ्लेक्सिबिलिटी होती है रीटेक्स लेने की, आपके पास फ्लेक्सिबिलिटी होती है एक सटल स्मूथ मूवमेंट को रिकॉर्ड करने की, which is always not possible with the gimbal. So इसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, आप जाकर के स्लाइडर को चेकआउट कर सकते हो। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। Thank you so thank you so much guys for watching this video. Stay tuned and keep shoot.